नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे delhi police SI exam के लिए। तो एसआई का जो एग्जाम होने वाला है delhi police का, या फिर हम कह सकते हैं SSC CPO का जो एग्जाम होने वाला है 23 से 25 नवंबर के बीच में, उसके ऊपर मेन फोकस रहेगा इस वीडियो का। ये जो वीडियो रहेगी एक स्पेशल वीडियो रहेगी आपके एग्जाम्स के लिए। इस वीडियो में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि पहले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following river are west flowing rivers. तो इनमें से कौन सी रिवर है जो कि वेस्ट की साइड फ्लो करती हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा नर्मदा एंड तापी। तो नर्मदा एंड तापी रिवर जो है ये दोनों रिवर वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स होती हैं। Which of the following parts is related to the directive principle of state policy. तो directive principle of state policy जो आता है ये कौन से पार्ट में आता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पार्ट फोर। तो एक बेसिक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको पता ही होगा कि पार्ट फोर में आता है directive principle of state policy. Which amendment act of the constitution made Panchayati Raj a constitutional body. तो ये क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है कि हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो पंचायती राज ऐड करा गया था वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992। तो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट जो आया था 1992 में, उसके द्वारा ऐड करा गया था पंचायती राज सिस्टम को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। तो ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। Which of the following is not a bone found in the ear. तो ये जो हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन सी बोन है जो कि हमारे ईयर में नहीं प्रेजेंट होती? तो हमारा आंसर हो जाएगा फिमर। तो फिमर जो होती है ये एक थाई बोन होती है जो कि सबसे बड़ी बोन होती है हमारी बॉडी की, जो कि प्रेजेंट होती है थाइज में। तो ये आपको याद रखना है, ये जो होती है ये ईयर बोन नहीं होती है। हमारे एक ईयर में तीन बोन्स होती हैं जो कि रहेंगी मेलियस, इनकस और स्टेपल्स। ये तीन जो होती हैं तीनों बोन्स प्रेजेंट होती है हमारे ईयर्स में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, When is the International Workers Day celebrated every year. तो इंटरनेशनल वर्कर्स डे जो होता है ये हर साल कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट मई। तो इंटरनेशनल वर्कर्स डे जो होता है ये फर्स्ट मई को सेलिब्रेट किया जाता है हर साल। अब दोस्तों डेज जो होंगे ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेज के ऊपर आपको जरूर एक क्वेश्चन मिलेगा आपके एग्जाम में। तो जितने भी इंपॉर्टेंट डेज रहते हैं उनकी वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको भी देख सकते हैं, आपको हेल्पफुल रहेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which of the following sports person wrote the autobiography book Ace Against Odd. तो एस अगेंस्ट ऑड जो है ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सानिया मिर्जा। तो सानिया मिर्जा जो है जो कि इंडिया की फेमस टेनिस प्लेयर हैं, उनके द्वारा बुक लिखी गई है जो कि रहेगी एस अगेंस्ट ऑड। काफी फेमस बुक है, काफी चर्चा में रही है। तो आपको याद रखना है कि एस अगेंस्ट ऑड जो है ये लिखी गई है सानिया मिर्जा के द्वारा।
Which of the following festival is celebrated in Tamil Nadu? तो इनमें से कौन सा फेस्टिवल है जो कि सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु स्टेट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा पोंगल। तो पोंगल जो फेस्टिवल होता है ये एक फेस्टिवल होता है तमिलनाडु स्टेट का। फेस्टिवल्स के ऊपर भी आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी हमारे चैनल पे, तो आप हमारे चैनल में प्लेलिस्ट में जाके एक प्लेलिस्ट मिलेगी आपको ऑल स्टैटिक टॉपिक के नाम से, तो उसको आप देख सकते हैं। उसमें जितने भी टॉपिक्स रहेंगे उन सबकी सेपरेट वीडियोस आपको मिल जाएंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who among the following built the Microsoft Disk Operating System, जिसको कि हम एम एस डॉस के नाम से भी जानते हैं। तो एम एस डॉस जो है ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा टिम पैटरसन। टिम पैटरसन जो है ये डेवलपर हैं जिनके द्वारा डेवलप करा गया था एम एस डॉस को। तो आपको याद रखना है कि माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये बनाया गया है टिम पैटरसन के द्वारा। Khan Abdullah Ghaffar Khan was popularly known as, तो खान अब्दुल्ला गफार खान जो थे इनको किस नाम से जाना जाता था? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रंटियर गांधी। तो फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता था खान अब्दुल्ला गफार खान को। ये जो है ये एक पाकिस्तानी थे और इनको जो है भारत के सबसे बड़े अवार्ड भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। Who was the founder of Swaraj Party? तो स्वराज पार्टी जो थी उसके फाउंडर कौन थे, किसके द्वारा फाउंड करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा मोतीलाल नेहरू। तो मोतीलाल नेहरू जो थे इनके द्वारा फाउंड करा गया था स्वराज पार्टी को। Amir Khusro was a famous musician in the court of which emperor? तो अमीर खुसरो जो थे जो कि एक फेमस म्यूजिशियन थे किसके एम्पायर में? तो हमारा आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी जो थे उनके कोर्ट में एक फेमस म्यूजिशियन थे जिनका नाम रहेगा अमीर खुसरो। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। Which of the following trophies slash cups is associated with cricket? तो इनमें से कौन सी ट्रॉफी है या फिर कप है जो कि रिलेटेड होता है क्रिकेट से? तो हमारा आंसर हो जाएगा ईरानी कप। ईरानी कप जो होता है ये रिलेटेड होता है क्रिकेट फील्ड से। ट्रॉफीज और कप्स के ऊपर भी आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी हमारे चैनल पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which is the only organ in the human body that can regrow and regenerate? तो हमारी बॉडी में कौन सा इकलौता ऑर्गन होता है जो कि दोबारा ग्रो कर सकता है और जनरेट कर सकता है अपने आप को? तो हमारा आंसर हो जाएगा लीवर। तो लीवर जो होता है ये एक ऐसा ऑर्गन होता है ह्यूमन बॉडी में जो कि रीग्रो हो सकता है। अगर हमारा लीवर जो है उसका कुछ पार्ट खराब हो जाता है या हम डोनेट कर सकते हैं तो वो दोबारा भी ग्रो हो जाएगा या फिर दोबारा जनरेट हो सकता है। तो इसलिए बताया जाता है कि लीवर जो होता है उसका कुछ पार्ट डोनेट किया जा सकता है। तो ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। What is the rank of India team in ICC test match ranking as on May 2020? तो इंडिया टीम जो है उसकी आईसीसी टेस्ट मैच रैंकिंग में क्या रैंक रही है मई 2020 के मुताबिक? तो हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड। तो भारत की जो है थर्ड रैंक रही है आईसीसी टेस्ट मैच रैंकिंग में, जो कि जारी करी गई थी मई 2020 में।
Which of the following acid is used in photography? तो फोटोग्राफी जो होती है उसमें कौन सा एसिड होता है जिसका यूज करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड जो होता है उसका यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है फोटोग्राफी में। जो प्रोफेशनल फोटोग्राफी होती है उसमें यूज करा जाता है एसिटिक एसिड का। Who among these designed the Statue of Unity? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है, जो कि इंडिया का या फिर पूरे वर्ल्ड की सबसे ऊंचा स्टैचू है और जो कि डेडिकेटेड है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, तो ये जो है ये किसके द्वारा डिजाइन करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा राम वी सुतर। राम वी सुतर जो है इनके द्वारा डिजाइन करा गया था स्टैचू ऑफ यूनिटी। तो ये आपको याद रखना है। और स्टैचू ऑफ यूनिटी जो रहेगा ये लोकेटेड है गुजरात स्टेट में, तो ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहता है। The Moti Masjid of Delhi was built by by which Mughal ruler? तो मोती मस्जिद जो है जो कि लोकेटेड है दिल्ली में, ये किसके द्वारा बनवाई गई थी? कौन सा मुगल रूलर था जिसने ये बनवाया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा औरंगजेब। तो औरंगजेब जो था उसके द्वारा बनवाई गई थी मोती मस्जिद जो कि लोकेटेड है दिल्ली में। Which feature of Indian constitution is borrowed from Japanese constitution? तो इनमें से कौन सा फीचर है जो कि हमने बोरो किया है अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन से? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ। तो प्रोसीजर जो होता है एस्टेब्लिशमेंट का लॉ का, वो हमने बोरो किया है जापानी कॉन्स्टिट्यूशन से। तो ये जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमने फीचर्स बोरो किए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट रहते हैं, कौन कौन सी कंट्री से बोरो किए गए हैं ये आपको जरूर पता होने चाहिए। ये हमने अभी पीछे ही आपको एक वीडियो प्रोवाइड कराई है सोर्सेज ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से, उसमें हमने सारे फीचर्स जो कि बोरो करे हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वो बताए हैं, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who was the chairman of the first planning commission of India? तो पहली प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया जो थी उसके चेयरमैन कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू जो थे ये पहले चेयरमैन थे प्लानिंग कमीशन के। तो प्लानिंग कमीशन जो होती थी उसके जो चेयरमैन होते हैं वो करंट प्राइम मिनिस्टर होते हैं, जिसका नाम बदलकर अब नीति आयोग कर दिया गया है। तो नीति आयोग जो है ये अब लेटेस्ट नाम है प्लानिंग कमीशन का। तो अभी प्रेजेंट टाइम में कौन चेयरमैन है? तो अभी प्रेजेंट टाइम में चेयरमैन रहेंगे prime minister Narendra Modi. Prime minister Narendra Modi chairman है नीति आयोग के। Which of the following is located in Tamil Nadu? तो इनमें से कौन सा डैम है जो कि लोकेटेड है तमिलनाडु में? तो इसका आंसर आपको पता ही होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा मेतुर डैम। मेतुर डैम जो है ये एक डैम है जो कि लोकेटेड है तमिलनाडु स्टेट में। Which among the following is the rank of India in IMD competitive ranking 2020 जो कि जारी करी गई है जून 2020 में? तो आईएमडी कॉम्पिटिटिव रैंकिंग के मुताबिक इंडिया की कौन सी रैंक रही है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फोर्टी थर्ड रैंक। तो इंडिया की फोर्टी थर्ड रैंक रही है आईएमडी कॉम्पिटिटिव रैंकिंग 2020 में, जो कि जारी करी गई थी जून 2020 में।
Which among the following Indus Valley site is also known as city of black bangles? तो इनमें से कौन सी इंडस वैली की साइट है जिसको कि सिटी ऑफ ब्लैक बैंगल्स के नाम से भी जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कालीबंगन। तो कालीबंगन जो साइट है इसको सिटी ऑफ ब्लैक बैंगल्स के नाम से भी जाना जाता था इंडस वैली सिविलाइजेशन में। As per the International Cricket Council ICC, the ICC Men's T twenty World Cup will be held in October November 2021 in which country? तो 2020 में जो ICC men's T twenty world cup होने वाला था वो कोरोना वायरस की वजह से पोस्टपोन्ड हो गया है। तो अब अक्टूबर नवंबर 2021 में होने जा रहा है आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप। तो ये जो होने जा रहा है ये कौन सी कंट्री में होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिया। तो इंडिया होस्ट करेगा ICC men's T twenty world cup 2021 का। 2020 में जो होने वाला था वो होने वाला था ऑस्ट्रेलिया में, जो कि अब पोस्टपोन्ड हो गया है। तो अब 2021 का होगा इंडिया में, तो ये आपको याद रखना है। In which country is the Great Victoria Desert located? तो ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट जो है ये कौन सी कंट्री में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया जो कंट्री है वहां पे लोकेटेड है Great Victoria Desert. The battle of Chausa was fought between dash. तो बैटल ऑफ चौसा जो लड़ी गई थी ये किस किस के बीच में लड़ी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा हुमायूं एंड शेरशाह सूरी। तो हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में लड़ी गई थी बैटल ऑफ चौसा, जो कि जीती गई थी शेरशाह सूरी के द्वारा। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। In India M S Swaminathan is known as the father of dash. तो हमारे चैनल पे हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं कि एम एस स्वामीनाथन जो है उनको किस चीज का फादर कहा जाता है। तो इसका आंसर ज्यादातर आपको पता ही होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ग्रीन रिवोल्यूशन। तो फादर ऑफ ग्रीन रिवोल्यूशन कहा जाता है एम एस स्वामीनाथन को इंडिया में। और अगर पूरे वर्ल्ड की बात करी जाए तो नॉर्मन बोरलॉग जो होंगे उनको कहा जाता है father of green revolution. The armed forces flag day is observed every year on. तो हर साल आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे जो होता है ये कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सेवेंथ दिसंबर। तो सेवेंथ दिसंबर को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है armed forces flag day. Long walk to freedom is a book written by. तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेल्सन मंडेला। तो नेल्सन मंडेला जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई थी, जो कि एक फेमस बुक है, जो कि रहेगी लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। तो बुक्स जो रहेंगी ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपके एग्जाम्स के लिए। इसके ऊपर भी हमने सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कराई है जो कि आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगी। The largest coastal lagoon in India is. तो सबसे बड़ा कोस्टल लगून जो है इंडिया में वो कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चिल्का लेक। तो चिल्का लेक जो है ये सबसे बड़ा लार्जेस्ट कोस्टल लगून है इंडिया में।
Which of the following is the longest expressway in India? तो इंडिया में सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे जो है ये सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे है इंडिया में, जो कि करीब साढ़े तीन सौ किलोमीटर लंबा है। तो ये आपको याद रखना है कि लॉन्गेस्ट एक्सप्रेसवे कौन सा है इंडिया में, तो वो रहेगा आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।